दोस्तों, क्या आप भी अपने mobile में जैसे ही डाटा को ऑन करते हैं तो आपके mobile के डिस्प्ले पे, स्क्रीन पे भर भर के ऐड आता है? तो जड़ से मैं ख़त्म करने वाला हूँ इस प्रॉब्लम को और अपने mobile में आप data on करेंगे तो आपको कोई भी ऐड देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों, मैं आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि इस video को पूरा ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि आपके mobile में जो ऐड आता है ना, ऐड तो आपके mobile में आता ही, आपका यूजर एक्सपीरियंस खराब करता है ये, लेकिन आपके फोन में ऐड क्यों आता है ये समझना बहुत जरूरी है। अगर मैं आपको साफ भाषा में बताऊं तो आपके mobile में एक वायरस घुस गया है, इस कारण से आपके mobile में भर भर के ऐड आता है जैसे ही आप अपने mobile के डाटा को ऑन करते हैं। तो तो चलिए ज़्यादा बकवास नहीं करते हैं और सीधे मुद्दा पे आते हैं। Video को लाइक करके चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपने mobile के सेटिंग्स में आपको चले जाना है, तो सब कुछ आपको डिस्प्ले पे शो हो जाएगा। देख के अपने फोन में जरूर से फॉलो करिएगा। ऐड तो आपको आना बंद हो ही जाएगा, साथ ही में आपके mobile से वायरस भी चला जाएगा। उसी वायरस के वजह से आपके mobile में भर भर के ऐड आता है। चलिए मैं आपको वायरस दिखाता हूँ कि कहाँ पे आपको वायरस मिलेगा। तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने mobile के सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद में यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके आना है, एक ऐप मैनेजमेंट या तो ऐप्स का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। आपको सिंपली ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने जैसे ही क्लिक किया तो मुझे एक ऑप्शन यहाँ पे फिर से देखने को मिल रहा है मैनेज ऐप्स का। तो आपके फोन में हो सकता है कि आप जैसे ऐप मैनेजमेंट ओपन करेंगे तो आपको वहां पे देखने को मिल जाएगा। तो आप देख लीजिएगा आपके फोन में किस प्रकार से है। यहाँ पे मुझे मैनेज ऐप्स पे फिर से क्लिक करना होगा, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपके फोन में जो भी एप्लीकेशन इंस्टॉल है वो सब देखने को मिल जाएगा। और एक चीज ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करके एक ऑप्शन आपको मिलेगा शो ऑल ऐप्स का, उसको जरूर से कर दीजिएगा। यहाँ पे मैंने कर रखा है, तो यहाँ पे हाइड सिस्टम सर्विस का ऑप्शन आ रहा है, इसको चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। इसको मैंने हाइड पे क्लिक किया और फिर से थ्री डॉट पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे शो ऑल ऐप्स का ऑप्शन आता है, इस पे आपको क्लिक करना होगा। आप अपने फोन में देख लीजिएगा। इस पे मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो मेरे फोन में जितने भी सारे एप्लीकेशन है जो बैकग्राउंड में आपको दिखाई नहीं भी देता है वो सब यहाँ पे आपको दिखाई दे देगा। अब यहाँ पे आपको क्या चीज देखना है, आपके फोन में क्यों ऐड आता है और कौन सा वायरस है वो कैसे पता चलेगा और कैसे हटाना है और कैसे ऐड को बंद करना है, सब कुछ एक ही क्लिक में हो जाएगा। ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन, एक आपको वायरस देखने को मिलेगा। जैसे कि मान के चलिए यहाँ पे ये अमेज़न है, तो अमेज़न जो है तो यहाँ पे अमेज़न लिखा हुआ भी है और उसका लोगो भी है, लेकिन वायरस जो होगा जिसके वजह से ऐड आता है उसमें नहीं तो कोई लोगो होगा, कुछ भी लिखा नहीं होगा, और यहाँ पे नेम जो लिखा हुआ है अमेज़न उस प्रकार से वहां पे कुछ लिखा भी नहीं होगा। कुछ इस प्रकार से देखने को आपको मिल जाएगा। मैं डिस्प्ले पे आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे आपको ढूंढना है, पूरा आप ध्यान से देखिएगा, ढूंढ लीजिएगा। और अगर आपको व्हाइट में नहीं समझ में आ रहा है तो अपने फोन में डार्क मोड इनेबल जरूर से कर लीजिएगा। डार्क मोड इनेबल करेंगे तो आपको वहां पे वो लोगो जो है व्हाइट कलर में देखने को मिल जाएगा, जिसपे कुछ भी लिखा नहीं होगा और उसका नेम जो है उस एप्लीकेशन का कुछ भी नहीं होगा। ठीक है, तो आपको सिंपली क्या करना है, जैसे कि मान के चलिए आपको वो जो है ऐप मिल जाता है, वो वायरस मिल जाता है, तो उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको वहां पे एक नीचे अनइंस्टॉल या तो ऊपर कहीं पे अनइंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको सिंपली अनइंस्टॉल कर देना है, उस वायरस को हटा देना है अपने फोन से बिल्कुल पूरा का पूरा। और आपके फोन में जैसे ही आप data on करते हैं तो ऐड जो आता है वो बंद हो जाएगा और आपके फ़ोन से वो वायरस भी डिलीट हो जाएगा। अब देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके फ़ोन में ये वायरस कहाँ से आ जाता है वो आपको मैं दिखाया। तो उसके लिए आपको चले जाना है अपने mobile के क्रोम ब्राउजर में, ठीक है। क्रोम ब्राउजर में जाने के बाद में आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सेटिंग्स पे आ जाना है। सेटिंग्स पे आने के बाद में यहाँ पे स्क्रॉल करना है और एक ऑप्शन आपको मिलेगा साइट सेटिंग्स का, आपको साइट सेटिंग्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे स्क्रॉल करना है। एक, एक पॉपअप्स एंड रीडायरेक्ट्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके इसको जो है ये ऑन होगा आपके फ़ोन में। सिंपली इसको ऑन होगा तो इसको ब्लॉक कर देना है, ठीक है। पूरा का पूरा ब्लॉक कर देना है। इससे क्या होता है कि आप कुछ भी क्रोम में सर्च करते हैं तो वो रिडायरेक्ट हो जाता है, आपको पता भी नहीं चलता है आपके फ़ोन में कुछ एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाता है, कोई वायरस आ जाता है, इसके कारण से बहुत ज़्यादा ऐड आपको देखने को मिलता है, तो इसको भी आपको बंद कर देना है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि कैसे वायरस को डिलीट करके ऐड को बंद कर सकते हैं, लेकिन आपके फ़ोन में कोई वायरस नहीं है लेकिन फिर भी आपको ऐड देखने को मिलता है। तो मैंने इसके ऊपर दो Video बनाए हैं, रियलमी mobile के ऊपर और एम आई mobile के ऊपर, लेकिन ऐसा नहीं कि वो Video रियलमी में ही काम करेगा या तो एम आई में ही काम करेगा। आपके पास कोई सा भी कंपनी का mobile है तो आप इस दोनों Video में से कोई भी Video को जाकर के देख लीजिए, जो सेटिंग्स मैंने आपको बताया उसको अपने फ़ोन में करिएगा, आपका पूरा का पूरा ऐड बंद हो जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में और एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएगा। इस Video को लाइक कर दीजिए, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरह के Video डिटेल में समझने के लिए, देखने के लिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट कमाल के Video में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।